दोस्तों अगर आप Excel में किसी data के उपर काम कर रहे हैं और अचानक आपको उसी data में से किसी row से data को switch करके column में लाना हो या column से data को switch करके row में लाना हो तो आप क्या करेंगे? इसके लिए Excel में दो तरीके हैं पहला paste special में दिये गए transpose option का यूज़ करके जिसके बारे में आप जरूर जानते होंगे लेकिन इसके लावा Excel में एक function भी होता है जिसका यूज़ करके आप data को flip, switch या transpose कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों मैं प्रेम कांत पांडे Excel इनवर्ट से आपका स्वगत करता हूँ Excel की इस वीडियो टुटोरियल में जहां मैं लेकर आता हूँ Excel के basic और advanced टुटोरियल वीडियो के साथ साथ आपके Excel से जुरे सवाले को उपर on-demand वीडियो विट लाइव एक्जामपल आप ने इस चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो के अफडेट सबसे बहले पाने के लिए और हाँ इस वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूलें तो आएए सीखते हैं Transpose Function यहां मेरे पास एक डेटा है और मुझे इसके मन्त जो की Horizontally है अलग-अलग Column में है इसे Flip करके, Switch करके, Vertically करना है यानि हमें इसे Column से निकालके अलग-अलग Row में पेस्ट करना है तो सबसे पहले हम इसे Copy करेंगे और जहां हमें यह चाहिए वहां Right क्लिक करेंगे Paste Special में जाएंगे और इसमें आपको सबसे निचे दिखेगा Transpose का Checkbox इस पर क्लिक करके OK कर दीजे और डेटा यहां Flip होकर आ गया लेकिन अगर मैं इस डेटाबेस में किसी मन्त को Change करूँ और कुछ और लिख दूँ तो यहां वो Changes Apply नहीं होंगे क्योंकि हमने इस डेटा को यहां As a Value पेस्ट किया है जो कि इस डेटाबेस से Link नहीं है लेकिन मैं यह चाहता हूँ कि मेरा डेटा Transpose होने के साथ साथ इसके साथ Link भी हो जाए और जो Value मैं यहां Change करूँ वो यहां भी Update होने चाहिए तो इसके लिए हम Function का Use करेंगे 25 यूज़ कर रहे हैं तो आपको बहुत से Advanced features मिलेंगे जो आपके काम को बहुत ही असान बना सकते हैं आप इसे यहां देख भी सकते हैं फिलाहाल सबसे पहले हम यह जानते हैं कि यह Function बाकी सारे Versions पे कैसे काम करता है जैसे आप Excel 2007, 2010, 2013 या 16 या 19 यूज़ कर रहे हैं तो उसमें यह Function कैसे काम करेगा तो यहां हम जब इस Range को Select करते हैं तो आपको यहां Name Box में एक Number कुछ इस तरह से दीखता है जिसमें 1R और 12C है इसका मतलब आपने जो Range Select किया है उस Selection में एक Row है और 12 Column है वैसे ही अगर मैं इस Range को Select करूँ तो यहां Result आ रहा है 8R and 1C मतलब इस Selection में एक Column और 8 Row है तो हमें इस Range के Data को Transpose करना है इस Month वाले Data को Transpose करना है जो कि कुल 12 Column में है जैसे कि मैंने Select किया था तो आपने यहां पे देखा था अगर हम इसे Flip या Transpose करेंगे तो यह 12 Column को बदले 12 Row में आएगा तो हम यहां Vertically 12 Row को Select कर लेंगे अब यहां Select किये गए किसी भी सेल में लिखेंगे इक्वल टू, Transpose, Bracket Open और Array में यह वाला Range जिसे हमें Transpose करना है इसके बाद Bracket Close and यहां पे Direct Enter नहीं करना है नहीं तो यह error दे सकता है या किसी एक सेल के Value को ही डिस्पिले करेगा तो हम यहां Ctrl प्लस Shift प्लस Enter तीनो एक सांस प्रेस करेंगे और देखिए हमारा Data यहां Horizontally to Vertically स्विच होकर आ गया है एक बाद फिर से देखिए अब की बार मैं इस Value वाले Range को Transpose करता हूँ तो यह data भी 12 Column में है जिसे 12 Row में लाना है तो हम यहां 12 Row को Select कर लेंगे इसके बाद यहां किसी सेल में लिखेंगे Equal to Transpose Bracket Open Array में इस Value वाले Range को उसके बाद Bracket Close and Ctrl Shift प्लस Enter तीनो एक सांस प्रेस करेंगे और हमारा Data यहां पे आ गया यहां मैंने अभी Data को Horizontally to Vertically Transpose किया है Switch किया है या Flip किया है अब एक बार Vertically to Horizontally करते हैं तो यहां मैं इस Column के Data को Hydral साथ Horizontally Switch करता हूँ तो इससे पहले Check कर लेते हैं कि यह कितने रोज में है रोज के Data को हमें Column में लाना है तो यहां से यहां तक Select कर लेंगे और यहां आपको Name Box में दिख रहा है कि यह 8 रो में है तो हम यहां कोई भी 8 Column Select कर लेंगे जहां हमें यह Data Transpose होने के बाद चाहिए इसके बाद इसमें लिखेंगे Equal to Transpose Bracket Open Array में यह वाला Range Select कर लेंगे जिसे हमें Transpose करना है इसके बाद द्रैकेट क्लोज and Ctrl, Shift, Enter और हमारा Data एक Column से Switch होकर अलग-अलग Column में आ गया है अगर आप चाहें तो इस पूरे Data Table के Orientation को Change कर सकते हैं इसको भी आप Transpose, Switch या Flip कर सकते हैं इसके लिए भी सेम तरीका है अगर हम इस पूरे Table को Select करें तो यहां Name Box में देखिएगा 8R and 13C आ रहा है मतलब यह पूरा Table 8 Row और 13 Column में फैला हुआ है अगर इसे Transpose करें तो यह 13 Row 13 Column की जगा हो जाएगा 13 Row और 8 Row में Data है तो यह 8 Column में आ जाएगा तो सबसे पहले हम यहां पे 13 Row सेलेक्ट करते हैं और फिर 8 Column इसके बाद किसी भी सेल में यहां पे लिखेंगे Equal to Transpose, Bracket Open Array में इस पूरे Table को ही सेलेक्ट कर लेंगे इसके बाद Bracket Close and Press Ctrl Shift plus Enter तीनो एक साथ और देखिए यहां पूरा का पूरा Table Switch होकर आ गया है अब देखिएगा अगर मैं यहां कोई भी Value Change करता हूँ इस Table में तो वो Value हमने जहां जहां Transpose का Function लगाया है वहां भी Update होगा जैसे मैं यहां इस Month में इसको Change करूँ तो देखिए गया यही Month मैंने यहां पे Transpose किया था तो यहां पे भी Update हो रहा है वैसे ही मैंने इस Data के Column Header को भी यहां पे Transpose करके लिया था तो अगर मैं यहां पे Change करता हूँ तो यह Data भी वहां पे Update हो जाएगा वैसे ही मैं इस Table में दिये गया किसी Database में Change करूँ तो वो Data भी हमारा पूरा Table जहां Transpose होकर आया है वहां भी Update हो जाएगा मतलब हमने इस Function का यूज़ करके इन सारे Data को एक दूसरे के साथ Link कर दिया है और जब भी आप कोई Data Update करेंगे तो यह वहां भी Update हो जाएगा अगर आप Transpose Function में Range Selection जितना करेंगे उतने में ही Record आएगा जैसे यहां यह Data आठ रो में है अगर मैं आठ रो के बदले साथ कॉल्म को ही Select करूँ और यहां Transpose Function लगाऊं तो हमारा Data इसी साथ कॉल्म में आएगा एक Data Skip हो जाएगा जबकि हमारा Data यहां पे आठ रो में था और इसे आठ कॉल्म में आना चाहिए था लेकिन मैंने सेलेक्शन साथ ही कॉल्म पर किया है इसलिए यह Data साथ कॉल्म में ही आ रहा है ठीक इसका उल्टा अगर हम अपने सेलेक्शन को Expand करते हैं मतलब यहां Data आठ रो में है तो हम आठ कॉल्म की जगा 15 कॉल्म सेलेक्ट कर लें और उसमें अगर हम यह फंक्शन लगाते हैं तो हमारा Data यहां पे जितने में होगा उतने में आएगा और उसके बाद जो भी सेलेक्शन हुआ है उसमें Error Value आ जाएगा अगर आप चाहते हैं वहां भी कोई Data है और आपके इस Data में कोई भी नया Record Input होता है तो वो भी Update हो जाए वहां पे तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा यहां भी आपको पूड़ा का पूड़ा कॉल्म या उतना Range सेलेक्ट करना पड़ेगा ताकि आप कोई भी नया Record Input करें तो वो भी Transpose में Update हो जाए तो इस तरह से आप Transpose function का यूज Data को स्विच करने के लिए Flip करने के लिए या Transpose करने के लिए कर सकते हैं अगर आप MS Office 365 का Excel यानि latest version of Excel यूज कर रहे हैं तो आपको इतना सेलेक्शन करने की भी जरूरत नहीं है जैसे मैं यहां लिखूंगा Equal to Transpose, Bracket Open और Array में यहां से इस Range को सेलेक्ट करके इंटर कर दूँ तो अपने आप मेरा Data ट्रांस्पोज हो जाएगा फिर मैं इसे चाहूं Vertically या Horizontally जैसे सलेक्ट करूं कोई फर्क नहीं पड़ता है अगर आपका Data Horizontally होगा तो यह Vertically Transpose होगा, अगर Vertically होगा तो यह Horizontally अपने आप ही हो जाएगा तो इस तरह Office 365 बाकी पुराने वर्जन से काफी Advanced और User Friendly है आप भी इस MS Office 365 में दिये गए Excel का यूज करके देख सकते हैं तो मैं उम्मीद करता हूँ आज का लेशन जिसमें मैंने आपको Transpose function का बारे मताया अच्छे से समझ गए होंगे अगर फिर भी आपको कोई doubts है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं या screen पे दिये का number पे call कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं next function we look up को लेकर तब तक के लिए नमस्कार